दोस्तों स्वागा थे आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल इंग्लिश आनियत पर और आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं एक अमेरिकन राइटर या अमेरिकन पोईट जिसका नाम है सिल्विया प्लाथ इनके दोड़ा लिखी गई एक बहुत ही खु दोस्तों ये पोईब एक प्रकार से फ्रस्ट्रेशन था सिल्विया प्लाथ का इस पैट्रियार्कल सोसाइटी के लिए जो लोग ये एकस्पेक्ट करते रहे उस समय कि जो फीमेल है उनको कभी व्रिद्ध नहीं होना चाहिए मेरा मतलब है कि जो व्रिद्ध फीमेल होती है जो ओल्ड लेडीज होती है उनको उतना लोग केर नहीं करते थे उतना ध्यान नहीं देते थे उनके उपर उन लोग को ये ये मानते थे कि जो लोग व्रिद्ध हो रही है वो इस समाज के लिए नहीं बनी है और इसी सोच के उ और हर एक इस्टेंजा में नाइन लाइन्स है अगर बात करें इस पोएम के थीम की तो इस पोएम में थीम है Time, Aging and Mortality और Appearance and Identity इस पूरे पोएम में ये दिखाया गया है कि किस प्रकार से एक लेडी या फिर कोई भी व्यक्ति जो यंग होता है और फिर समय के साथ-साथ वो बूढ़ा हो जाता है वो कभी भी समय किसी के लिए रुखता नहीं है और हर एक इनसान को अपने बारे में सच्चाई पता होनी चाहिए तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने श्यान को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को दोस्तों के साथ जवर शेयर कर दें तो चलिए अब बात करते हैं अपने पोयर्ट सिल्विया प्लाथ के बारे में दोस्तों सिल्विया प्लाथ का जन 27th October 1932 को Boston, Massachusetts, US में हुआ था और उनका दिहान 11th February 1963 को जब यह 30 साल की थी यानि 30 यह की थी तब लंडन, इंग्लैंड में हुआ था इससे पहले भी इन्होंने बहुत बार अपनी जान लेनी कोशिश की थी यहीं सुिसाइड करने ही कोशिश की थी लेकिन लास्ट में, February में 1963 में इन्होंने अटलिस सुिसाइड करके ही अपनी जान गवा दी इनका pen name था Victoria Lucas और यह occupation से एक poet थी एक novelist थी और एक short story writer भी थी अगर इनके notable works की बात करेंगे तो The Bell Jar और Ariel इनके बहुत ही notable works रहे और इनके notable awards के गर बात करें तो Full Bright Scholarship, Glasscock Prize और फिर Pulitzer Prize मिला इनको 1982 में इनके death के बाद तो यह तो हो गई बात अपने Sylvia Plath की अब हम शुरू करते हैं आज का अपना पोयम दोस्तों पोयम शुरू होती है और यहाँ पर Sylvia Plath एक mirror का point of view लेकर चलती है कि एक mirror अपने आपके बारे में कैसे बताएगा वो क्या करता है, किस प्रकार से, कैसे चीजों को दिखाता है और क्या सोचता है लिखती है, I am silver and exact मैं silver color का हूँ और exact हूँ exact यानि मेरे सामने जो कुछ भी आता है as it is मैं उसको उसका प्रतिबिम्ब मैं उसको उसकी परशाई दिखाता हूँ exactly वैसे ही I have no preconceptions मेरी कोई पूर अधारणा नहीं है यानि मैं पहले से सोच कर नहीं बैठा रहता मैं क्या करता हूँ whatever I see, I swallow immediately just as it is मैं जो कुछ भी देखता हूँ मैं उसको उसी प्रकार ग्रहन करता हूँ जिस प्रकार से वो है unmisted by love और dislike यानि कि कोई भी इस चीज को प्यार करे यानि कि किसी को भी ये अच्छा लगे या किसी को भी बुरा लगे मैं इस बारे में बात नहीं करता मैं इस चीज का कोई असर लेता हूँ अपने उपर unmisted यानि कि अंदेखा करना यानि मैं इस चीज को अंदेखा करता हूँ कि कोई ये चीज अच्छी समझ रहा है या बुरी समझ रहा है किसी कोई बात अच्छी लग रही है या बुरी लग रही है वो जैसा भी है मैं उसको दिखाता हूँ मैं कोई भी भेदभाव नहीं करता और नहीं मैं इस चीज़ को लेकर के preconceptions बनाया रखता हूँ अपने पास आगे वो लिखते हैं I am not cruel only truthful इस चीज़ से आप ये मस समझेगा कि मैं बहुत cruel हूँ मैं बिल्कुल भी cruel नहीं हूँ मैं बिल्कुल भी निर्दई नहीं हूँ only truthful मैं सिर्फ सचाई दिखाता हूँ सच बोलता हूँ कैसे जिस प्रकार से the eye of a little god four cornered जिस प्रकार से भगवान की आँखें हमेशा सचाई दिखाती हैं हमेशा सच की बाते करती हैं उसी प्रकार से भगवान की एक छोटी सी आँख हूँ जिसके सायद चार कोने हैं यानि कि जो mirror है वो four cornered mirror है वो अपने बारे में बातें बता रहा है आगे वो बताता है most of the time I meditate on the opposite wall अधिकतर क्या होता है मेरे सामने मेरे opposite जो दीवाल बनी हुई है यानि कि एक mirror रखा हुआ है mirror के सामने कुछ जगह है जहाँ पर लोग आ करके अपने आपो देखते हैं और उसके बाद में एक दीवाल है तो यही पर यह बात कर रहा है कि अधिकतर समय मैं क्या करता हूँ मैं सामने जो दीवाल है उसको ध्यान से देखता हूँ उसको ही ध्यान से देखता रहता हूँ I meditate यानि ध्यान करना मैं उसको ही ध्यान से देखता रहता हूँ It is pink with speckles और यह जो दीवाल है यह किस कलर की है गुलाबी कलर की है जिस पर कुछ spickles, यानि कुछ दाग दब्बे लगे हुए है I have looked at it so long मैं इसको बहुत दिन से देख रहा हूँ और अब तो ऐसा लग रहा है I think it is part of my heart अब तो ऐसा लग रहा है कि ये मेरे ही दिल का कोई part है जो दीवाल है, ये मेरा ही कोई हिस्सा है मैं इतने दिन से इसको देख रहा हूँ मुझे ऐसा ही लगने लगा है but it flickers, लेकिन कभी-कभी ये flick होता है flickers, यानि कि टिम्टिमाना है न, यानि कि कुछ छड़ के लिए गायब हो जाना लेकिन कभी-कभी ये मेरे सामने से गायब हो जाता है और कभ गायब हो जाता है faces and darkness separate us over and over faces यानि लोगों के चहरे यानि कि जब लोग अपने चहरे देखने आते हैं तब ये मेरे सामने से गायब हो जाता है and darkness और जब अंधकार हो जाता है जब अंधेरा हो जाता है तब ये मेरे सामने से गाय होता रहता है बार-बार ये तो हो गई फर्स इस्टेंजा बढ़ते हैं अपने अगले इस्टेंजा पर आगे वाँ पर लिखती है Now I am a lake और अब मैं एक lake की तरह गहरा हूँ यानि कि मेरी कोई अंदर सीमा नहीं है मैं बहुत गहराई तक जाता हूँ गहराई जाता हूँ का क्या मतलब है मैं मेरे अंदर बहुत गहराई है जिस प्रकार से एक lake में लोग अपनी परचाई देख सकते हैं उसके अंदर ही बहुत गहराई होती है उसी प्रकार से मैं भी एक lake के समान हूँ A woman bends over me एक महिला मेरे सामने जुक करके खुद को देखती है bends over me यानि जुकती है मेरे सामने जुक करके अपने face को देखती है वो क्या देखती है searching my reaches for what she really is और वो मेरे अंदर अपने आपको देखती है कि कैसी वो वास्तों में दिखती है यहनि कि वो अपने आपको देखती है और वो यह सुचती है कि वास्तों में वो कैसी दिख रही है फिर इस बात से उसको बहुत ज़्यादा दुख होता है आगे वो लिखती है then she turns to those liars the candles or the moon और मेरे अंदर खुद को देखने के बाद यह उन जूटों की तरफ मुड़ जाती है उन जूटों के सहरा ले लेती है वो जूट कौन-कौन से है candles और moon अब यहाँ पर candles और moon का क्या मतलब है दोस्तों candle की light बहुत ही dim होती है बहुत ही तेज प्रकाश नहीं होता है मौंबत्ती का उसी प्रकाश से चंद्रमा है चांदी रात में उसकी light dim ही होती है बहुत तेज प्रकाश नहीं होता है तो जो light होती है वो dim होती है इसलिए उसको अपने face की जुरिया अपने face का बुढ़ापा ढलता हुआ उसका उम्र ये सब चीज़ें उसको नहीं दिखती है तो वो इन सब चीज़ें को सोच करके खुश होती है इसलिए उसको यहाँ पर mirror liars कह रहे है जूटे कह रहे है और खुद ये truthful है यह हमें साज बोलता है इसलिए इसमें जब अपने आपको face को देखती है वो lady उसको अपनी जुर्णियां दिखती है अपने बढ़ती हुए उम्र का एसास होता है तो वो इस चीज़ को ले करके बहुत ज़्यादा hurt हो जाती है गुस्सा हो जाती है फिर वो क्या करती है I see her back and reflect it faithfully जब वो वापस मुड़के जाती है तब मैं उसके back को उसके peat को भी देखता हूँ और इसको भी मैं उसी प्रकार उसी विश्वास से reflect करता हूँ दिखाता हूँ उसे जिस प्रकार मैं उसके face को दिखाता हूँ यानि कि जो स्रीशा है वो कभी भी भेधभाव नहीं करता आप कुछ भी देखिये, कैसे भी देखिये, हमेशा वो सच्चाई ही दिखाता है और यही चीजें उस लेडी को पसंद नहीं आ रही है आगे वो लिखते है She rewards me with tears and an agitation of hands मैंने तो उसको सच्चाई दिखाया लेकिन उसने मुझे क्या reward दिया? अपने आसू और गुसे से कांपते हुए उसके हाथ Agitation Agitation का मतलब होता है उत्तेजना, अशान्ती, गुसा, क्रोध तो मैंने तो उसको सच्चाई बताई लेकिन वो इस सच्चाई को पचा नहीं पा रही है accept नहीं कर पा रही है इस truth को तो इसलिए वो गुसे में अपने हाथों को कसके पकड़ रही है दबा रही है और अपने आखों से आशू बहा रही है आगे mirror कहता है I am important to her मैं उसके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हूँ She comes and goes वो मेरे पास आती है और जाती है Each morning it is her face that replaces the darkness और हर सुबह जिस प्रकार जैसे ही darkness हटती है जैसे ही अंदगार खत्म होता और सुबह होता है वो आ करके अपने face को देखती है replace, replace करती है यहाँ पर replace करने है क्या मतलब है जैसे darkness खत्म हो करके उजाला होता है सुबह होता है वा करके अपने face को देखती है In me she has drawn a young girl मेरे अंदर उसने एक young girl एक जवान लड़की को खो दिया है डुबा दिया है डुबा दिया है का क्या मतलब है कि बशपन से जब से वो छोटी है एक young थी फिर youth हुई फिर अप old की तरफ बढ़ रही है old age की तरफ तो इस प्रकार से इसने ये कहा है कि अपनी जवानी यानि कि जब ये जवान थी जब ये young थी तब भी ये आके मुझ में अपने आख को देखती थी और तब से लेकर के आज तक ये मुझे देख रही है इस प्रकार से इसने अपने जवानी के दिन है उसको भी मेरे अंदर ही देखे है मेरे अंदर डुबा दिया है और मुझ में ही वो ये भी देख रही है कि उसका अब बुढ़ापा आ रहा है जैसे ही एक एक दिन आगे बढ़ रहा है यानि कि जिस प्रकार से किसी नदी में पड़े हुए किसी व्यक्ति के तरफ एक बड़ी भयानक से डरावनी से मचली आती है तब वो व्यक्ति डरता है उसी प्रकार से उतने ही डर से वो अपने आपको अब मुझ में देखती है जिस प्रकार से उसके तरफ वो बुढ़ापा बढ़ता हुआ आ रहा है यानि कि अपने बुढ़ापा को एक्सेप्ट नहीं करना चाहती क्योंकि उस समझ जो सोसाइटी थी वो वृद्ध महिलाओं को कुछ नहीं समझती थी कोई वैल्यू नहीं देती थी और इस प्रकार यहाँ पर हमारा पोयम खत्म हो जाता है दोस्तों आशक करता हूँ कि ये पोयम आपको बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा आप कोई सजेशन देना है तो आप कमेंट बॉक्स में सजेश्ट कर सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में एक नैसे टॉपिक के साथ तब तक के लिए पना ख्याल रखिए धन्यवाद